Hello students, welcome to S class. Question three में कई बच्चों को प्रॉब्लम आ रही थी उनके कैलकुलेशन को लेकर के, तो उसके लिए हमने आई बटन में क्वेश्चन थ्री का कैलकुलेशन और प्लस एक्सप्लेनेशन, जो कि आपको इजी वे में कैलकुलेशन करना कैसे है वो आप उसमें जान जाएंगे। आज की क्लास में हम लोग जानेंगे question number 10, 11 and 12, कहाँ से? class9 chapter 10 gravitation से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन नंबर 10 अगर अभी तक आप ढूंढ नहीं पाए हैं अपने बुक में तो पेज नंबर 144 पर आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन 10 में क्या कह रहा है कि अमित बाई करता है सम गोल्ड कहाँ पर? पोल्स पर, और उसका फ्रेंड उसे सजेस्ट करता है गोल्ड खरीदने के लिए पोल्स पर। फिर उसको वो मिलता है वहाँ कहाँ पर? इक्वेटर पे, और दोनों केसेस में जो उसका गोल्ड का जो वेट है वो क्या हो जाता है? डिफरेंट हो जाता है। तो क्या उसका दोस्त एग्री करेगा कि उसने जो गोल्ड खरीदा है वो सेम वेट का था कि नहीं? अगर नहीं करेगा तो उसके लिए हमें क्या देना है? एक्सप्लेनेशन देना है। और इसमें एक हिंट दिया हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं, तो उसमें क्या कह रहा है कि जो जी की वैल्यू है वो पोल्स पर ग्रेटर है और इक्वेटर पर लेस है। तो इस चीज़ को हम लोग किससे समझते हैं कि एग्जाम्पल से समझते हैं। लेट सपोज, लेट सपोज यहाँ पर क्या है हमारा पोल है और यहाँ पर क्या है हमारा इक्वेटर है। क्लियर? तो यहाँ पर मास ले लेते हैं, जैसे उसने कितने का, आ, कितना केजी या फिर कह सकते हैं कितने मास में खरीदा। तो लेट सपोज आप ले लीजिए 50 केजी में उसने क्या खरीदा, गोल्ड खरीदा। तो बोथ दोनों केसेस में क्या रहेगा, बोथ ऑफ द केसेस में कि 50 केजी ही रहेगा। पर डिफरेंस यहाँ पर क्या आने वाला है, डिफरेंस ये आने वाला है जो हमें दिया भी हुआ है हिंट के तौर पे कि इक्वेटर और पोल पर जी की वैल्यू क्या रहेगी, डिफरेंट। पोल्स पर जी की वैल्यू क्या रहेगी, पोल्स पर जी की वैल्यू रहेगी ग्रेटर और इक्वेटर पर जी की वैल्यू क्या रहेगी, लेस रहेगी। क्लियर? ये बात हमको हिंट में भी दी हुई है। ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे ये कारण है कि जो हमारी अर्थ है वो परफेक्टली स्फेरिकल शेप की नहीं है, जिसकी वजह से कहीं पर ऊंचा है कहीं पर नीचा है, तो वहां पर जी की वैल्यू बदलती रहती है। पर आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो हमारे बॉडी का या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है वो सेम रहता है, मास में कोई भी चेंज नहीं आता है, चेंज आता है सिर्फ और सिर्फ वेट में। अगर आपको अभी भी वेट और मास में कोई भी कंफ्यूजन होता है तो ऊपर आई बटन में मास और वेट का एक अच्छा एक्सप्लेनेशन है जिसमें आप उन दोनों के बीच डिफरेंस क्लियर कर सकते हैं। क्लियर? अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग इसका वेट निकाल लेते हैं। वेट का फॉर्मूला क्या है हमारा, W is equal to M G. Mass हमारा कितना दिया हुआ है 50 के जी और जी की वैल्यू हमको कितना रखना है 10, तो ये कितना हो गया हमारा 500 न्यूटन। याद रखिएगा हम लोग क्या निकाल रहे हैं, वेट निकाल रहे हैं, तो इसकी यूनिट क्या रहेगी, न्यूटन रहेगी। मास निकाल रहे होते तो इसकी यूनिट क्या होती, केजी होती। तो इस कंफ्यूजन को आप लोग हमेशा क्लियर रखिएगा कि मास और वेट में क्या डिफरेंस होता है, जिससे आपको एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पर भी हम लोग सेम क्या करेंगे, W is equal to M G. Mass हमारा कितना है 50 और जी की वैल्यू कितनी है 9, तो कितना हो गया 450 न्यूटन। क्लियर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिफरेंस आ गया दोनों के वेट में, मास तो सेम था, तो इससे हमें क्या पता चला कि जो अमित का फ्रेंड है वो डिसएग्री कर जाएगा, वो कहेगा कि दोनों के वेट में डिफरेंस है, तुम जो कर रहे हो वो गलत है, या फिर जो तुमने बाई किया है वो गलत है। क्लियर। इसका पूरा एक्सप्लेनेशन आपके स्क्रीन पर आ जाएगा रिटर्न फॉर्मेट में, जिसको आप पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन 10 को आप रीड कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। क्वेश्चन नंबर 11 में अब हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में हमसे क्या कह रहा है कि जो क्रम्पल्ड क्या हुआ है, पेपर हुआ है और एक प्लेन शीट ऑफ पेपर है, तो उन दोनों में क्या डिफरेंस, ऐसा क्यों हो रहा है कि जो हमारा क्रम्पल्ड पेपर है वो जल्दी मतलब डाउन हो जा रहा है, गिर जा रहा है, और जो हमारा प्लेन शीट ऑफ पेपर है वो क्यों स्लो स्लो उससे गिरता है। पर इन दोनों केसेस में जो हमारा फोर्स ऑफ ग्रेविटी है वो सेम अप्लाई होता है। इसमें डिफरेंस क्या आता है मैं आपको इस ग्राफ के थ्रू समझा देता हूँ। ये लेट सपोज एक हाइट एच हाइट है, यहाँ से ये क्या है हमारी एयर है। क्लियर, ये हमारी क्या है एयर है, और यहाँ पर ये क्या है हमारे क्रम्पल्ड किया हुआ पेपर है, और ये कि प्लेन शीट ऑफ पेपर है। तो दोनों केसेस में क्या हो रहा है आप देख रहे होंगे इसका सरफेस एरिया जो है वो बहुत ही ज़्यादा है और इसका सरफेस एरिया बहुत ही कम है। तो ये लेस सरफेस एरिया होने के कारण, लेस सरफेस एरिया होने के कारण क्या होता है, लेस सरफेस एरिया होने के कारण क्या होता है, ये जल्दी गिर जाता है। क्यों? क्योंकि इस पे जो एयर का रेजिस्टेंस होता है वो कम लगता है और इस पे जो होता है एयर का रेजिस्टेंस ज़्यादा लगता है। क्यों? क्योंकि इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है। तो इसी कारण की वजह से जो हमारा प्लेन शीट ऑफ पेपर होता है वो धीरे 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 करके नीचे आता है, और जो हमारा क्रम्पल्ड मतलब जो एक तरीके से फोल्डेड जो है हमारा जो पेपर वो जल्दी गिर जाता है। क्यों? उसका सरफेस एरिया कम होता है। क्लियर? अब ये पूरी जो प्रोसेस है ये आपको रिटर्न फॉर्मेट में आपके स्क्रीन पर आ जाएगी, जिसे आप नोट डाउन कर सकते हैं और अपने और क्वेश्चंस को आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर 12 में हमसे पूछा है, हमें वेट बताना है न्यूटन में, एक ऑब्जेक्ट दिया हुआ है उसका मास कितना है 10 केजी। ध्यान रखिए हमको मास दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट का मास कितना दिया हुआ है 10 केजी, और इसका हम लोग को क्या बताना है, वेट बताना है कि अर्थ पर इसका वेट कितना होगा और मून पर इसका कितना वेट होगा। ग्रेविटेशनल फोर्स जैसे कि इसमें दे रखा है कि जो अर्थ पर है उसके 1/6 है कहाँ पर, मून पर। क्लियर? तो अब हम लोग इस क्वेश्चन को और आगे बढ़ाते हैं। तो इसमें हमको ज़रूरत पड़ेगी किसकी, जी की। क्यों? क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या है, W is equal to M into G, mass into acceleration due to gravity. तो G की वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर सकते हैं 9.8 metre per second square. Clear? Units का हमेशा ध्यान रखिएगा, यूनिट आपसे मिस आउट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर यूनिट आप नहीं लिखेंगे अपने एग्जाम्स में तो वन मार्क्स आपके कट सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको पुट कर लेंगे कि कितना हो गया ये टेन इंटू जी की वैल्यू 9.8, तो यहाँ से हमारा कितना आ गया 98 न्यूटन। ध्यान रखिएगा वेट हमें हमेशा किस में मेज़र किया जाएगा, न्यूटन में, और मास मेज़र किया जाएगा केजी में। क्लियर? ये हमारा किसका वेट निकल गया, जब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पर था, अर्थ पर था। क्लियर? जब ये ऑब्जेक्ट कहाँ पर जाएगा, मून पर जाएगा, तो इसका वेट कितना हो जाएगा, अब हमें ये निकालना है। तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या हो जाती है, वन सिक्स्थ हो जाती है, तो उसी तरीके से जो इस, इसका जो वेट है वो क्या हो जाएगा, M G into one by six हो जाएगी। क्लियर? तो W is equal to क्या हो जाएगा, एम जी की वैल्यू जो हमें यहाँ पर गिवन है, ये सिंपली हम लोग इसमें क्या कर देंगे, पुट कर देंगे। एम जी की वैल्यू हमारी कितनी है, 98 इंटू वन बाई सिक्स। तो फिर जब इसको क्या करेंगे आप, क्रॉस करेंगे या फिर कह सकते हैं कट करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा थ्री और ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, और इसको जब कट करेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 16.33 न्यूटन। क्लियर? तो आप देख सकते हैं कि इन दोनों के वेट में कितना डिफरेंस आया। 16.33 न्यूटन मून पर आया और 98 न्यूटन कहाँ पर आया, अर्थ पर आया। क्लियर? पर दोनों के मासेस क्या हैं, सेम है, 10 केजी और 10 केजी यहाँ पर भी पुट किया गया। तो इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि मास और वेट में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, और डिटेल में डिफरेंस जानने के लिए ऊपर आई बटन में उसका लिंक दिया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल क्लिक करिए, जिससे हमारे आगे आने वाली क्लासेस आपको रेगुलर टाइमली मिल सकें। तो थैंक यू।